नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए ये लौकी के थेपले की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि बनाने में बहुत ही आसान है। और जब कभी नाश्ते में समझ में ना आए क्या बनाया जाए तो इस तरह से Lauki Ka Thepla बनाइए, जो कि बच्चों के लिए भी बहुत ही पौष्टिक है। और इस लौकी के थेपले को हम सर्व कर सकते हैं कर्ड के साथ, बटर के साथ या फिर अचार के साथ। गार्लिक बटर मैंने यूज़ किया है, ये होममेड गार्लिक बटर है। तो चलिए आप और हम मिलकर बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए मैं लौकी ले रही हूँ। इसको मैंने अच्छे से साफ़ करके छील लिया है और इसको मैं कद्दूकस कर लेते हैं इसे। मैंने हाफ़ ली है लौकी ये और इसमें ये दो कटोरी आटा डाल रही हूँ। ये प्लेन गेहूँ का आटा है। ये मैं दो बाउल के करीब ले लूँगी और ये आप अपने हिसाब से जिस फैमिली मेम्बर्स हों उस हिसाब से आप आटा ले सकते हैं। और ये वन मैं इसमें वन एंड हाफ़ टी स्पून सादा नमक डाल रही हूँ। और इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे ये हल्दी पाउडर वन टीस्पून, थोड़ा सा गरम मसाला और इसके साथ हम डालेंगे थोड़ा सा सूखा धनिया पाउडर वन टीस्पून डाला है मैंने इसमें ये। और ये हाफ़ टी स्पून मैंने डाला है इसमें जीरा, साबुत जीरा। और ये थोड़ा सा इसमें डाला है हींग हमने, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा उससे। और ये मैंने चॉप की हुई अदरक और हरी मिर्च चॉप कर ली है चॉपर में, बारीक बारीक आप जितना मिर्ची आप अपने हिसाब से कर सकते हैं जितनी डालनी हो। ये डाला है मैंने इसमें हरा धनिया, हरा धनिया मैंने खूब सारा डाला है। और इसमें डाल देंगे हम थ्री टेबल स्पून कर्ड, ये हल्का सा खट्टा दही है, आप प्लेन कर्ड भी ले सकते हैं कोई से भी। और इसमें मैं डाल रही हूँ टू टेबल स्पून ऑयल। बहुत ही टेस्टी बनता है ये पराठा। अब इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, बिल्कुल पहले ऐसे ही इसको गूँथेंगे हम इसे। हमें अच्छा टाइट डो बनाना है, जैसे पूड़ी के आटे का डो होता है हमें उस टाइप से बनाना है, क्योंकि लौकी जो है नमक के साथ मिलकर पानी छोड़ देती है तो ये आटा थोड़ा सा ढीला हो जाता है अगर रखने पर, तो इसलिए पानी अभी हम नहीं डालेंगे। पहले इसको कुछ सख्त आटा गूँथ लेंगे, जैसे हम पूड़ी के लिए लगाते हैं आटा, जिससे थोड़ा सा जो पानी छोड़ेगी लौकी तो उससे वो बिल्कुल सही सेट हो जाएगा पराठे के लिए। और अगर हमें ज़रूरत लगेगी तो हम बहुत थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें। इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, पानी अभी हम यूज़ नहीं करेंगे बिल्कुल। मैं वन टेबल स्पून पानी इसमें डाल देती हूँ। तो देखिए मैंने ये सॉफ्ट डो बना लिया है, बिल्कुल मलते मलते भी इसने काफ़ी पानी छोड़ दिया है लौकी ने, तो ये अब सॉफ्ट डो हो गया है बिल्कुल। हमने एक साइड में तवा गरम करने रख दिया है और पराठे बनाना शुरू करते हैं हम। प्लेन हम जैसे चपाती बनाते हैं बिल्कुल उस तरह से बनाएँगे इसे हम, जितना छोटा बड़ा पेड़ा आप जितना भी ले सकते हैं, जो भी आप बनाना चाहें। और इसको सिंपली रोटी की तरह इसको हमने बेलना है, क्योंकि इसमें हमने सब कुछ डाल दिया है इसके बीच में आटा मलते हुए लगाते हुए, तो इसमें अब कुछ भी डालने की करने की ज़रूरत नहीं है। तो हम मोटा पतला जैसे भी आप अपना जिस हिसाब से खाना चाहते हैं वैसे उसको कर लें। और ये देखिए तवा अच्छा गर्म हो चुका है, हल्का सा ऑयल लगाएंगे हम तवे पर और इसमें ये पराठा जो Lauki Ka Thepla है ये हम डाल देंगे इसमें।
इसका दोस्तों बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इसमें जो भी हमने ये स्पाइसेस डाले हैं, जो भी हमने इसमें कर्ड डाला है, उसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और इसको बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको सिंपली रोटी की तरह सेकिए और इसको बना कर रख दीजिए। ये रखा हुआ भी बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो इसको हम अब पलट लेते हैं। हल्का सा कलर चेंज हो गया ऊपर से। तो इसको हम पलट लेते हैं। तो देखिए कलर चेंज हो गया इसका। बस हल्का सा ऑयल और लगाकर इसको हम रोटी की तरह सेक लेंगे इसे। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसमें। ये बहुत जल्दी बनते जाते हैं ये थेपले और इसको हमने तेज़ आंच पर ही पकाना है। बहुत ज़्यादा इसको सुखाने की भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको हल्का सा ऑयल लगाकर इसको हल्का सा पराठे की तरह सेक कर और बना कर रखिए। तो चलिए इसी तरह से हम सारे पराठे सेक लेते हैं। ये देखिए रेडी है, इसको उतार लेते हैं हम तवे से और इसी तरह से हम दूसरा पराठा भी सेक लेंगे। और इसको बना कर रख लीजिए क्योंकि इसका लौकी रखे रखे पानी छोड़ना शुरू कर देती है। तो चलिए सारे पराठे मैंने बना लिए हैं। अब ये हम गार्लिक बटर बनाएँगे घर पर। ये मेरे घर का ही बना हुआ मक्खन है, काउ मिल्क से बना हुआ। इसमें हल्का सा मैंने नमक डाला है और ये इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा ये सैलरी है, ये ड्राइड सैलरी है। ये घर पर ही मैंने बनाई हुई है, हमारे यहाँ प्लांट लगे हुए सैलरी के। तो उसको सुखा कर मैंने सैलरी को कोई भी हर्ब डाल सकते हैं इसमें। आप सूखा धनिया पाउडर, हरा धनिया को सुखा कर डाल सकते हैं इसमें, मिंट डाल सकते हैं, पुदीना सूखा हुआ। और ये है गार्लिक पाउडर, ये भी घर का ही बना हुआ है। थोड़ा सा ये भी डाल देते हैं हम इसमें। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इससे जब हम साथ में इसको खाएंगे थेपले के साथ। और ये है चिली फ्लेक्स हैं थोड़े से। और अब इसको हम सब को मिक्स कर लेंगे अच्छे से। आप प्लेन बटर के साथ भी खा सकते हैं, बाज़ार का अमूल बटर आता है उससे भी खा सकते हैं। तो देखिए ये सारे रेडी हैं हमारे परा पराठे, थेपले, Lauki Ka Thepla. इसको गार्लिक बटर के साथ सर्व कीजिए, अचार के साथ, आम का अचार है, दही है। बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, हेल्दी ऑप्शन है नाश्ते के लिए। तो अब की बार जब आपको नाश्ते के लिए समझ में ना आए कि क्या बनाया जाए तो इस लौकी के थेपले को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही पौष्टिक होता है ये खाने में भी और फ्लेवर से तो भरपूर है ही। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपसे फिर मुलाकात होगी किसी नई वीडियो में किसी नई बढ़िया सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना खूब सारा ध्यान रखिए। नमस्कार।